हेलो एब्रीवन कीफ़ लेरिंग में आपका स्वागत है और इस वीडियो में जो हम कुशन सौल करें वो है क्लास 10 अक्सराइस नंबर 5.2 कुशन नंबर 8 तो कुशन में कहा है एक AP है जिसमें 50 टर्म्स है और इसका 3rd टर्म 12 है और साथ ही कहां लास्ट टर्म 106 है तो आप फाइंड कीजिए 29 टर्म ठीक है तो जो AP है उसमें 50 टर्म्स है मतलब यह स्टार्ट होगी A1 A2, so on ऐसे A3, A4 और कहीं इसका A29 टर्म्स भी आएगा और कहा है कि इसमें 50 टर्म्स है इसका मतलब जो लास्ट टर्म होगा वो A50 हो जाएगा ठीक है तो यह कहा कि इसका जो थर्ड टर्म है वो तो 12 है मतलब यह जो टर्म है यह 12 है ठीक है और कहा इसका जो 29 टर्म है वो आप फाइंड कीजिए तो यह आपको फाइंड करना है यह नहीं पता और कहां last term जो है वो 106 है तो ये कह रहें कि जब AP कहां तक है 50 terms ही है इसके अंदर तो ये जो last term है मतलब ये A50 होगा तो ये जो term है ये 106 हो गया ठीक है अब देखे जो A3 है उसको हम क्या लिख सकते हैं जो A3 है that is A plus 3 है तो 2D ठीक है तो A plus 2D के value आपको 12 दे रखे और A plus ये जो A29 है ये असल में A plus 29 है तो एक कम कर ले 28D इसकी value आपको find करने को कहा गया है और A50 आपको दे रखा है last term ये है तो ये A50 है मतलब A plus 50 है तो एक कम कर लीजे ये जाएगा 49D जो की 106 दे रखा है ठीक है तो given आपको दो चीजे है ये और ये इन दोनों से ये जो equation बनी है इन्हें solve करेंगे A और D की value निकाल देंगे वो A और D की value इसमें रख देंगे तो हमारा A29 आ जाएगा मतलब जो 29th term है वो find हो जाएगा ठीक है अब देखें तो A3 आपको दे रखा है according to the question A3 याने A plus 2D की value आपको दे रखिए वो है 12 ठीक है और 50 याने A plus 49 की value आपको दे रखिए A plus 49D जो कितना है 106 है तो इसको हमने first equation इसको second equation मान लिया अब इसे elimination method से solve कर लिजे A और D की value निकालने के लिए तो हमने क्या किया देखिए पहले से ही same elimination में हमें same करना होता है पहले से ही same है सीज़े subtract करेंगे बस हम तो subtract कर दीजे first में से second को first minus second जैसे हम ऐसे करेंगे तो sign बदल जाएगा यह जो plus है नीचे के sign बदल जाएगे यह हो जाएगा minus यह plus ही हो जाएगा minus यहाँ भी plus है यह हो जाएगा minus तो यह A से A एक plus एक minus हो गया तो यह तो cancel यहाँ से plus और minus plus minus minus 49 minus 2 47 D वो भी minus का क्योंकि यह greater है इसके पास आप minus sign है फिर यह है plus plus minus minus 106 minus 12 यह हो जाता है 94 वो भी minus का फिर इसको आप नीचे कर दीजे तो D is equals to minus 94 upon minus 47 minus से minus cancel और 47 से यह 2 times ठीक है तो 47 से 94 2 times कट गया इसका मतलब D की जो value आई वो तो आ गई 2 ठीक है अब इस D की value किसी भी एक equation में रखके A की value निकाल लेंगे put the value of D in suppose first में रखने first equation तो first equation क्या है A plus 2D equal to 12 और D की value रखने तो यह हो जाएगा A plus 2 into D की value D की value किती है यह 2 is equals to 12 ठीक है बाकी इदर solve करता हूँ है तो यह हो जाएगा A plus 2 2 जा 4 is equals to 12 अब A को यहीं रखे 4 को उदर भेज दीजे तो यह हो जाएगा 12 यह plus का उदर जाके minus का 4 A is equals to 12 minus 4 8 ठीक है A की value भी आ गई अब हमें क्या निकालना है A29 याने A plus 28 D तो A29 जो हमें find करना है वो होता है A plus 29 यहां हो जाएगा 28 D और इसमें A और D की value निकालके से solve कर दीजे तो यह हो जाएगा A, A की value आई है 8 plus 28 इंटू और D, D की value आई है 2 इससे आगे solve करें तो यह हो जाएगा 8 plus 28 इंटू 2 56 और इसको sum करेंगे तो यह हो जाएगा 64 तो जो हमारा A29 यहने 29 टर्म जो है वो 64 है यही हमारा answer है Hopefully आपको यह समझ आयोगा Thank you very much for watching क्ष análि हूग Hay क्षjutड है क्वाबिया क्वाबियो आपको कि भ 스て झाल